हलोगेज मेरे नाम है अरून आप दिखने हैं ऑनलाइन जैसका और आज मेरे पास है नॉइस ब्रेंड की तरफ से आने वाले एक और लेटेस्ट पॉकेट फ्रेंडली प्राइज रेंज की नेक बेंड स्टाइल ब्लूटूथ एरफोंस नॉइस ट्यून चार्ज जिनमें की 16 और तक का प्लेटाइम ब्लूटूथ 5.0 3D बेस और IPX5 वाटर असिस्टेंट सर्टिफिकेशन मिल जाता है आई वोडियम करते हैं इसको उन्बॉक्स बात करेंगे इसको कुछ फीचर्स की स्पेचिफिकेशन की और वीडियो के लास्ट पे मिलेगा मेरा ओपीनियन इससरे के बॉक्स में आता है नौइस का लेटेस्ट टूनचार्ज Bluetooth 9-band headphones बॉक्स पूरी तरह से इसकी सील को गट करते हैं बॉक्स के सामने नेकबेंड का एक पिक्चर, वोडल नेम, साथमें नॉस की ब्रैंडिंग और हैस्टेक दिया हुआ है यहां पर कुछ की फीचर्स बताए गए हैं जैसे कि अप्टू 16 अवर्स तक प्लेबैक बैलेंस साउंड पावर्ड बाइग वालकॉम फुल रिमोट कंट्रोल सिक्योर फिट डिजाइन और बॉक्स के इस तरफ दिया हुआ है कलर वेरियंट जो है जैट ब्लैक बागी बॉक् साथ में आपर कस्टूमर केर के डिटेल्स भी दिये गए हैं नीचे की तरफ दिया हुआ है मार्पी जोहर्ट 2499 मतलब कि 2500 रुपए लेकिन आपको नौइस ट्यून चार्ज ब्लूटूथ नेक्बेंड हेडफोन मिल जाएंगे 1699 रुपीस के रेगलेर प्राइज में बैस् सब्सक्राइब कर सकते हैं साथ में कुछ सेफटी इंफोर्मेशन अगरा तो अगर आप चाहें तो जरूर से इसको पढ़ सकते हैं एक और कार्ड जहां पर की दिया हुआ है रेजिस्टर यह और प्रोड़क्त मतलब कि इस प्रोड़क्त की वारंटी मिलती है जिसके लिए हुए बार कोड या लिंक के जरीए आप रेजिस्टर कर सकते हैं एक्स्ट्रा पेयर ओफ सॉफ्ट इयर टिप्स जो है स्मॉल और लाज साइज में मीडियम साइज वाले और लगे हुए मिलते हैं माइकर यूसपी चार्जिंग केबल नेक बेंड को चार्ज करने लिए और इयरफोंस मिल जाते हैं कुछ इस तरीके से रखे हुए और जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं नेक बेंड ब्लूट इयरफोंस आते हैं मैट ब्लैक और ग्लॉसी फिनिस के साथ मैं और डिजाइन फुड़ा सा यूनीक और इंप्रेसिव सा लग रहा है उपर की तरफ य साथ में नॉइस की ब्रेंडिंग यहां पर दिख जाती है अंदर की तरफ देखेंगे तो यहां पर लेफ्ट राइट के सिंबल्स ते हुए मतलब की नेक बेंड का कौन सा इससा राइट में रखना है तो आपको बड़ आराम से पता चल जाएगा बागी की बात करूं तो कि जो बिट क्वाल्टी है मुझे काफी दे ड्यूरेबल लगी फ्लेक्सिबल सा मेटरियल है जैसे कि आप पोगेट में रखकर ले जाना चाहते हैं तो बड़े आराम से रखकर ले जा सकते हैं जब आपस से निकालेंगे तो अपने सेप में वापस आ जाता है और यह जो य यह बड्स के बारे में तो यहां पर इनका डिजाइन यह भी काफी अट्रेक्टिव लगता है ग्लॉसी फिनिस में आते हैं और कुछ-कुछ मैच करते हैं वनप्लस के बुलेट वाइलेस से और इस तरफ देखेंगे तो यहां पर काफी सिंपल सा प्लैन मैट फिनिस दिया ह हुई है और इस तरफ दिख जाते हैं सॉफ्ट इयर टिप्स जिनके बीच में रेट कलर दिया हुआ है तो थोड़े से अट्रेक्टिव दिख रहे हैं वागि यह तिल्टी डिजाइन में आते हैं जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं और इनका थोड़ेसा यूनीक सा ही ड सब्सक्राइब करते हैं तो थोड़े बहुत पानी वानी या स्वेट वगरा से भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है साथ में पर थोड़ा सा मैगनेट भी दिया हुआ है तो यह एक काफी यूसफुल चीज है बिकुत जब आप इनको इस्तमाल नहीं कर रहे हैं तो नेक में यह अपने आपको अरेंज रखते हैं ओवरॉल डिजाइन यहां पर थोड़ा सा बलकी सा तो लगता है लेकिन जो ओवरॉल बिल्टी है फिनिसिंग वगरा है काफी बढ़िया है जिसकी वाइसे काफी अच्छे दिखते हैं नेक में साथ में काफी जाद लाइट वीड भी ह बैटरी जिसको की 0-100% चार्ज करेंगे अगर आप 5 वोल्ट के चार्जर का इस्तमाल करके तो दो घंटे लग जाएंगे बागी चार्ज करते समय यहां पर रेड लेड नोटिफिकेशन दिखाई देगी फुल चार्ज होने पर ब्लू नोटिफिकेशन आपको दिख जाता ह बागी ब्रेंट कहता है एक बार फुल चार्ज होने पर आपको 16 आउर्स तक का प्लेटाइम मिल जाएगा इन एक ब्लूटूथ एरफोंस के दिरिए लेकिन मैं बोलूगा फुल वालियम पर भी अगर आप इस्तमाल करेंगे तब भी आपको 12 गंटे का प्लेटाइम तो बागी नेक्स ताम से जब भी आपको करना है तो ब्लूटूथ अन करके रखेगा आप आवर ओन करेंगे जैसे ही नेकबेंट का तो आटोमेटिकली ही कनेक्ट हो जाता है साथ मैं ब्लूटूथ रेंज भी काफी अच्छी है वैसे तो ब्रेंड कहता है टैन मीटर मैं बोलूगा साथ से आट मीटर तक तो बड़े आराम से डिवाइस के साथ मैं कनेक्ट रहते हैं अगर बीच में कोई आप्स्टिकल नहीं है पावरोटन को मल्टी फंक्सन के लिए इस्तमाल कर सकते हैं ते प्रेवियस कर सकते हैं और एक सेकंड के लिए प्रेस एंड होल्ड करके आप वोईस असिस्टेंट भी इस्तमाल कर सकते हैं बागी एरफोंस के साउंड आटपुट की बात करें तो इयरबट्स के अंदर मिलते हैं 10 mm के ड्राइवर यूनिट्स और इनके जरी किस तरह का साउंड आटपुट मिलता है इसके बारे में बात करने से पहले मैं चाहूंगा आप थोड़ा सा एक्स्पियेंस कर लिए जगा इन एरफोंस के थूरू मिलने वाले साउंड आटपुट को बागी बात करते हैं थोड़ी दिर बात तो फाइनली अब मैं बात करो इन एरफोंस के थूरू मिलने वाले साउंड आटपुट के बारे में अपने ओपीनियन की तो यहां पर जब म्यूजिक सुनते हैं आप तो वहां पर जो वोकल सुनाई देते हैं या फिर कोई ट्रेलर या मूवी देख रहे हैं तो मिल जाते हैं वहां पर जो वोकल सुनाई देते हैं काफी अच्छे से सुनने को मिल जाते हैं साथ मैं मिज़िक के गौरहां जो इस या पर एक बाटन होरे साइड में जिसको करने के बात 3D बेस बूस्टर ओन हो जाता है जिसके बाद मैं मैं बोलँगा काफी जबर्दस तर ओवराल साउंड आट पूर्ट है मैं मैं काफी जदा वैल बैलेंस्ट है वोकल्स वगेरा भी 80-90 परसेंट तक तो काफी किलियर सुनने को मिल जाते हैं 3D base booster जब ओन करते हैं तो 100% वॉलिम पर थोड़ी बहुत दिक्कत हो सकती है लेकिन base आपको काफी अच्छी quality का मिलता है और फाइनल यह बात करें value for money है के नहीं तो 1699 मतलब कि 1700 रुपई के price में आपको यह मिलते हैं और इस price के साब से जो build quality मिल रही है मैं बहुलूगा काफी durable है बाकी design की बात करें तो दिखने में भी काफी impressive लगते हैं साथ में Bluetooth 5.0 और काफी decent सा battery backup भी मिल जाता है इन neckband Bluetooth earphones के जरी है overall sound output भी काफी ज़्यादा well balanced जया और 3D bass booster खास तोर से bass lovers को काफी ज़्यादा पसंद आने वाला है बागी calling वगरा में भी मैंने इसको check करके देखा तो calling में मुझे कोई भी दिक्कत नहीं लगी काफी अच्छे से काम करता है इसके लाब गेमिंग की बात करें तो मैंने पबजी अबजी भी खेल के ट्राइ किया तो पबजी में थोड़ा सा audio delay सुनना को मिलता है तो gaming में तो बोलूँगा ठीक ठाग है लेकिन calling में कोई दिक्कत नहीं है इस प्राइस को देखते हुए मैं तो यहीं बोलूँगा यह Neckband Bluetooth Earphone से एक पिक है जरूर से आप इनको खरी सकते हैं बैश्वाइ लिंक नीचे description मैंने दे दिये हैं जहां से टेकली जाकर आप चेक कर सकते हैं अभी के लिए क्लिए क्या प्राइस है या फिर टेकली बाई भी कर सकते हैं बागे अगर थोड़ा सा compare करें इसको Realme Buds Wireless के साथ में जो की 1600-1700 के epoxy आपको मिलते हैं तो वहाँ पर आपको थोड़ी से फीचर्स तो जादे मिल जाते हैं लेकिन जो बिल्ट क्वाल्टी हैं इन एक बेंड ब्रूटूथ एरफोंस की थोड़ी से मुझे बैटर लगी साथ में overall जो sound output है वह भी थोड़ी सा बैटर लगा 3D base booster mode तो यहां पर काफी बढ़िया है इसे ही काफी सारी वीडियो काफी जादे अपने सी चैनल पर लेकर आता रहता हूं तो नेक्स टाम कोई भी लेटेस वीडियो आएगा तो आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा बाकि शेयर करना चाहते हैं तो वह भी आपके हाथ में अभी के लिए इस वीडियो